Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन की आज अंतिम तिथि है। BPSC TRE 3 के लिए लास्ट डेट 23 फरवरी रखा गया है। अभी तक जो कुल आवेदन आए हैं उसकी संख्या काफ़ी कम है, तो कंपटीशन तो कम है, ये 100% श्योर है TRE 1 और TRE 2 की तुलना में। सबसे कम आवेदन आए हैं उच्च माध्यमिक यानी 11 12th की भर्ती में, और सबसे अधिक आवेदन आए हैं 6 टू 8 में। देखते हैं वर्गवार कुल आवेदन की संख्या। 1 टू 5 के लिए अब तक 1,03,000 आवेदन आए हैं। तो अभी तक सिर्फ 1,03,000 आवेदन आए हैं, ये काफ़ी कम संख्या है। कल तक की अपडेट है। आज आवेदन जरूर ज़्यादा देखने को मिलेगा, अंतिम दिन है, उसके बावजूद ये संख्या काफ़ी कम है। तो कंपटीशन तो साफ-साफ दिख रहा है कि पहले की दो भर्तियों से इस बार कम है। स्पेशली जो बिहार के रिजर्व कैंडिडेट हैं उनके लिए ये भर्ती काफ़ी आसान होगी और बहुत सारे बच्चों को क्वालिफाइंग मार्क्स पर इस बार नौकरी मिलने वाली है। हालांकि एक बात का ध्यान रखना है कि जो यूआर सीटें हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, यहाँ पर कंपटीशन रहेगा, क्योंकि 75% का पहली बात आरक्षण है बिहार में, तो बिहार के अभ्यर्थियों को तो नौकरी मिल जाएगी जो रिजर्व कैंडिडेट हैं, लेकिन यूआर सीट, अनरिजर्व सीटों की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ 25% सीटें बच रही हैं। इस पर अदर स्टेट के सभी छात्र फाइट करेंगे, बिहार के सामान्य वर्ग के छात्र भी फाइट करेंगे, और जो रिजर्व कैटेगरी है बिहार की वो भी ओवरलैप करती है यूआर सीटों पर, यदि उनका कट ऑफ यूआर के बराबर या इसके ऊपर चला जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना होगा और मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, स्पेशली सामान्य कैटेगरी को। महिलाओं को 50% का आरक्षण है बिहार में 1 टू 5 और 6 टू 8 में, तो कट ऑफ उनका मेल की तुलना में कम ही रहता है। और माध्यमिक, कुछ माध्यमिक में 35% का आरक्षण है महिलाओं को। तो 1 टू 5 में 1,03,000 आवेदन, 6 टू 8 में 1,42,000 आवेदन, नौवीं दसवीं यानी माध्यमिक में 1,02,000 और उच्च माध्यमिक में सबसे कम आवेदन 37,956 आए हैं। अभी तक ऑफिशियल रिक्तियां तो नहीं आई हैं, लेकिन बीपीएससी का नोटिफिकेशन जो वैकेंसी वाला है वो काफ़ी वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर, जिसमें 1 लाख प्लस पद हैं। प्राइमरी के 28,000, 6 टू 8 की 19,000, 9 10 23,000 और उच्च माध्यमिक में लगभग 30,000 पद उसमें दिखाए जा रहे हैं। हालांकि जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ नहीं आ जाता, हम 100% किसी भी नोटिस को सही नहीं मान सकते। लास्ट डेट बढ़ने की भी संभावना ज़रूर है, क्योंकि अभी तक रिक्तियां वेबसाइट पर नहीं आई हैं, आवेदन भी काफ़ी कम आए हैं। लास्ट दिन है आज, तो लास्ट डेट बढ़ने के पूरे पूरे चांसेस हैं। परीक्षा को लेकर खबर यही है कि मार्च में एग्ज़ाम कराए जाने की तैयारी है। हालांकि देखना होगा कि आचार संहिता कब लगता है लोकसभा चुनाव का।
आचार संहिता से पहले परीक्षा हो गई तो ठीक है, नहीं तो फिर आपका एग्ज़ाम लोकसभा चुनाव के बाद होगा। अप्रैल मई तक चुनाव ही रहेंगे, नतीजे वगैरह आएंगे जून में, तब आपकी परीक्षा पॉसिबल है। लेकिन कोशिश यही है बीपीएससी और बिहार सरकार का कि एग्ज़ाम आपका 15 मार्च के आसपास करा लिया जाए। इस बार कम आवेदन के कुछ बहुत महत्वपूर्ण कारण भी हैं, जैसे N I S D El Ed का इस भर्ती से बाहर होना, बीएड का प्राइमरी से बाहर होना, अपीयरिंग को मौका ना देना। साथ ही साथ जो बीपीएससी में 3 अटेम्प्ट है ये भी एक बड़ा फैक्टर प्ले कर रहा है, क्योंकि अभी तक वैकेंसी भी शो नहीं हुई, बहुत सारे बच्चों को क्लियर ही नहीं है कि कितनी वैकेंसी है। साथ ही साथ बहुत सारे स्टूडेंट का 2 अटेम्प्ट हो गया TRE 1 TRE 2 में, तो वो इस बार अंतिम अटेम्प्ट को लेकर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। अगली TRE 4 का भी ऐलान हो चुका है अगस्त माह में और उसमें बताया जा रहा है कि बहुत ही अच्छे खासे पद होंगे, तो बहुत सारे बच्चे इस बार आवेदन नहीं कर रहे हैं, तैयारी का भी मौका नहीं मिला, तो डायरेक्ट बच्चे अगस्त वाले का तैयारी कर रहे हैं और इस वाली भर्ती को वो स्किप कर रहे हैं। ये कुछ कारण हैं जिसकी वजह से इस बार कंपटीशन कम हुआ है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.